फरवरी का महीना शुरू होने में बस कुछ ही दिन बाकी है। एक फरवरी से कई नियम बदलने जा रहे हैं। ये नियम आपकी जेब पर असर डालेंगे। ऐसे में आपको इन नियमों के बारे में पहले से जानकारी होना ज़रूरी है। आप अपने ज़रूरी काम इसी महीने की अंतिम तारीख तक फटाफट ज़रूर निपटा ले। आइए जानते हैं कौन कौन से बदलाव होने जा रहे हैं। अंतरिम budget होगा पेश। मोदी सरकार एक फरवरी को इस कार्यकाल का आखिरी budget पेश करेगी। इसमें देश के विकास को ध्यान में रखते हुए कई सेक्टर के लिए बड़ा ऐलान किया जा सकता है। उम्मीद है कि सरकार पूंजीगत खर्च बढ़ाएगी। सरकार मध्यम वर्ग को खर्च मैनेज करने के लिए कुछ रियायत का ऐलान कर सकती है। NPS आंशिक निकासी के नियम। पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण पीएफआरडीए ने पेंशन के आंशिक निकासी की सुविधा और कानून के पालन की गारंटी के लिए 12 जनवरी 2024 को एक मास्टर सर्कुलर जारी किया था। यह एक फरवरी 2024 से लागू हो जाएगा। NPS अकाउंट होल्डर अपने व्यक्तिगत पेंशन खाते के कंट्रीब्यूशन का 25 परसेंट तक निकाल सकते हैं। इसमें खाता धारक और नियोक्ता दोनों की ही योगदान राशि शामिल होगी। इसके मुताबिक अगर आपके नाम पर पहले से एक घर मौजूद है तो उसके लिए NPS अकाउंट से आंशिक विड्रॉल की अनुमति नहीं होगी। IMPS के बदलेंगे नियम। एक फरवरी से IMPS तत्काल भुगतान सेवा के नियमों में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। अब आप एक तारीख से बिना लाभार्थी का नाम जोड़े सीधे बैंक अकाउंट के बीच में पाँच लाख तक का फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। 31 अक्टूबर 2023 को भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई की तरफ से सर्कुलर जारी किया गया था। एनपीसीआई ने बैंक खाते से लेन देन को तेज और अधिक सटीक बनाने के लिए IMPS के नियमों में बदलाव किया है। एनपीसीआई के मुताबिक आप सिर्फ प्राप्तकर्ता या लाभार्थी का फ़ोन नंबर और बैंक खाता का नाम एंटर करके पैसे भेज सकते हैं। SBI home loan offer. भारतीय स्टेट बैंक की तरफ से स्पेशल होम लोन कैंपेन चलाया जा रहा है, जिसके तहत बैंक के ग्राहक पैंसठ बीपीएस तक के होम लोन पर छूट का लाभ उठा सकते हैं। प्रोसेसिंग फीस और होम लोन पर रियायत की आखिरी तारीख 31 जनवरी 2024 है। यह डिस्काउंट सभी होम लोन के लिए मान्य है। एक फरवरी से यह लाभ खत्म हो जाएगा। पंजाब और सिंध बैंक विशेष FD. Punjab and Sind bank के ग्राहक धन लक्ष्मी चार दिन एफडी की सुविधा का फायदा 31 जनवरी 2024 तक ले सकते हैं। सभी निवासी भारतीय जो घरेलू सावधि जमा खाता खोलने के लिए पात्र है, एनआरओ जमा खाता धारक पीएसबी धन लक्ष्मी नामक इस विशेष एफडी योजना को खोलने के लिए आवेदन कर सकते हैं। बिना केवाईसी लिंक वाले fastag निष्क्रिय हो जाएंगे। बिना केवाईसी वाले fastag 31 जनवरी के बाद बैंकों की ओर से निष्क्रिय या ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक का आदेश का उल्लंघन करते हुए एक वाहन के लिए कई fastag जारी किए जाने और केवाईसी के बिना fastag जारी किए जाने की हालिया रिपोर्टों के बाद एनएचएआई ने यह कदम उठाया है। यदि आपके fastag का केवाईसी नहीं है तो 31 तक करा ले, नहीं तो वह 1 फरवरी 2024 से निष्क्रिय हो जाएगा। sgb की नई किस्त। भारतीय रिजर्व बैंक फरवरी में वित्त वर्ष 2023-24 सीरीज में सोवरेन गोल्ड बॉन्ड की अंतिम किस्त जारी करेगा। sgb 2023-24 सीरीज चार बारह फरवरी को खुलेगी और 16 फरवरी 2024 को बंद होगी। वहीं इससे पहले वाली किस्त 18 दिसंबर को खुली थी और 22 दिसंबर को बंद हुई। इस किस्त के लिए केंद्रीय बैंक ने सोने का निर्गम मूल्य छह हजार एक सौ निन्यानवे रुपये प्रति ग्राम तय किया था। रसोई गैस सिलेंडर के बदल सकते हैं रेट। आपको बता दें कि हर महीने की एक तारीख को रसोई गैस के नए दाम जारी किए जाते हैं। अब यह देखना होगा कि एक फरवरी को सरकार एलपीजी सिलेंडर के दामों में बदलाव करती है या नहीं, इसके दामों में बढ़ोतरी होती है या नहीं, क्योंकि लोकसभा चुनाव काफी नजदीक है। क्रेडिट कार्ड से रेंट भरने पर लगेगा extra charge. Bank of Baroda के क्रेडिट कार्ड के धारकों को बड़ा झटका लगने वाला है। कंपनी ने घोषणा की है कि वह क्रेडिट कार्ड के जरिए रेंट पेमेंट पर एक प्रतिशत फीस लेगी और यह नियम एक फरवरी से प्रभावित हो सकता है। Bank of Baroda cheque payment के लिए नया नियम लागू करने जा रहा है। ग्राहकों को एक फरवरी से पॉजिटिव पे सिस्टम का पालन करना अनिवार्य होगा। नए नियम 10 लाख रुपए से अधिक के चेक पर लागू किए जाएंगे। पीएनबी ने बढ़ाया चार्ज। पीएनबी ने भी अपने ग्राहकों के लिए कुछ नियमों में बदलाव किया है। एक फरवरी से आपकी किसी किस्त या इन्वेस्टमेंट वाले डेबिट अकाउंट में पैसा ना होने की वजह से फेल होता है तो इसके लिए ढाई सौ रुपये देने होंगे। फिलहाल बैंक इसके लिए आपसे केवल सौ रुपये चार्ज लेता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ नियम जो बदलने वाले हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए janta kee awaz.